हेलो गाइस, कई दिनों से वीडियो नहीं डल पा रही है। मेरे पैर में चोट लगने की वजह से कई दिन से मैं वीडियो नहीं डाल पाई। मेरा पैर मुड़ गया था और मेरे पैर का मांस फट गया था, इस वजह से मैं वीडियो नहीं डाल पा रही थी। अभी थोड़ा आराम हो गया है। आज मैं इस वीडियो में आपको दिखाऊंगी कि बच्चे की ड्राई शीट किस किस तरह की आती हैं। ये देखो भाई, आज मैंने महरून कलर की कुर्ती पहनी है। विंटर में डेली वेयर में मैं इसी तरह की ऊनी कुर्ती पहनती हूँ घर पर। ये ड्राई शीट पतली सी है लेकिन आवाज़ नहीं करती। ये बेड शीट के नीचे हम आसानी से बिछा सकते हैं, बिल्कुल भी आवाज़ नहीं करेगी। मैं इस पे पानी डाल के दिखाती हूँ आपको। ये देखो भाई, मैंने पानी डाल दिया, बिल्कुल भी नीचे नहीं जाएगा। ये एक्सपेरिमेंट पहले मैंने करके देखा है कि भाई पानी नीचे तो नहीं जा रहा है। बहुत अच्छी ड्राई शीट है, कई तरह की आती हैं। ये सबसे बड़े वाली है, ये डबल बेड की है, सिंगल की भी आती है और छोटी भी आती है बच्चे को गोद में लेने वाली। और दो तरह की मैं दिखाती हूँ आपको। बहुत अच्छी है, सीलन तक नहीं जाएगी नीचे। किसी भी कलर में आप ये ड्राई शीट ले सकते हो। ये छोटी ड्राई शीट है। गाइज, इस तरह की छोटी शीट भी हमें लेनी चाहिए जब हम बच्चे को दूध पिलाते हैं गोद में लेकर या फिर घुमाते हैं तो बच्चे को हाथ में रखना होता है, तो ये इस तरह की ड्राई शीट हम ले सकते हैं। छोटी ड्राई शीट का भाई ये फ़ायदा है कि 24 घंटे तो बच्चे को हम डायपर लगा के नहीं रख सकते, इसलिए घर में दिन में तो बच्चे को डायपर लगाया नहीं जाता, तो इसी तरह की ड्राई शीट हम ले सकते हैं और बच्चे को गोद में लें या फिर दूध पिलाना हो वो हम अच्छे से कर सकते हैं इन ड्राई शीट के साथ। ये देखो भाई, एक इस तरह की ड्राई शीट आती है, अलग-अलग कलर में मिलती हैं। ये एक बड़ी शीट थी, उनमें से हमने दो शीट बना रखी हैं। ये शीट तब काम आती है जब बच्चों को सुलाते हैं तो बेड पे भी नीचे बिछा के इसके ऊपर से हम इनका इनका प्राइस भाई मुझे पता है, मैं बता देती हूँ आपको। ये आती है साढ़े तीन सौ रुपये की और ये छोटे वाली आती है सौ रुपये की और ये बड़े वाली आती है भाई दो सौ रुपये की। तीनों ड्राई शीट बहुत अच्छी हैं और तीनों ड्राई शीट का अलग-अलग यूज़ है। आप भी किसी तरह की ड्राई शीट खरीद सकते हो, बहुत अच्छी है। बच्चे के साथ में तो ड्राई शीट खरीदनी ही पड़ती है। I hope आपके लिए ये वीडियो यूज़फुल होगी। अगर मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें।